हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। दोस्तों UKPSC के द्वारा एक नई वैकेंसी जारी कर दी गई है, जो कि है व्यवस्थाधिकारी की। राज्य संपत्ति विभाग के अंतर्गत व्यवस्थाधिकारी के सात रिक्त पदों पर नई भर्ती का विज्ञापन दोस्तों UKPSC के द्वारा जारी कर दिया गया है, जिसके लिए दोस्तों आप 29 अगस्त से लेकर 18 सितंबर 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। कल ही UKPSC के द्वारा दोस्तों स्नातक वाले अभ्यर्थियों के लिए अधिशासी अधिकारी एवं कर संग्रहकर्ता या कर निरीक्षक की वैकेंसी निकाली गई थी और आज UKPSC के द्वारा एक नया notification जारी कर दिया गया है, जो कि है राज्य संपत्ति विभाग के अंतर्गत व्यवस्था अधिकारी का notification, जिसके लिए आप 29 अगस्त से 18 सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं। तो इस notification के बारे में दोस्तों हम बात करेंगे कि कौन-कौन अभ्यर्थी इन फॉर्म्स को भर सकते हैं, क्या इसमें ग्रेड पे रहने वाला है, क्या-क्या क्राइटेरिया है इस भर्ती को भरने का, सभी चीज़ों के ऊपर हम दोस्तों बात करने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे को। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं व्यवस्था अधिकारी राज्य संपत्ति विभाग परीक्षा 2023 का Notification है। आज ही दोस्तों इसका विज्ञापन प्रकाशित हुआ है 29 अगस्त 2023 को और अंतिम तिथि है 18 सितंबर 2023। ठीक है, यहाँ पर कुछ अति महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं कि आपको जब भी आप फॉर्म भर रहे हैं आपको अपनी समस्त जानकारियाँ सही भरनी है, कोई भी त्रुटि आपको नहीं करनी है। साथ ही आप जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हैं, जिन भी डॉक्यूमेंट्स के आधार पर फॉर्म को भर रहे हैं, वह सभी डॉक्यूमेंट आपके फॉर्म भरने की अंतिम तिथि से पहले वैलिड होने चाहिए। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो आपको डायरेक्ट नहीं दिए जाएंगे, आप UKPSC की ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको एडमिट कार्ड जारी होने की सूचना बता दी जाएगी। तो यहाँ पर देखिए आप टोटल पदों की संख्या दोस्तों कितनी है, कुल आपके अभी रिक्तियों की संख्या है सात को टोटल सात पदों पर दोस्तों ये भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। राज्य संपत्ति विभाग के अंतर्गत व्यवस्था अधिकारी की ये पद रहने वाली है। कुल रिक्त पद हैं दोस्तों सात, जिसमें एससी के दो पद हैं, एसटी का एक भी पद नहीं है, ओबीसी का एक पद है, ईडब्ल्यूएस का दोस्तों एक पद है और जनरल के दोस्तों तीन पद हैं। कुल सात पदों पर इस भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं इसके लिए शैक्षिक अर्हता क्या है, जो कि सबसे बड़ा सवाल है। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले वेतनमान देखते हैं। तो वेतनमान देखिए दोस्तों अड़तालीस सौ ग्रेड पे है इसका, यानी कि ग्रुप बी की जॉब है ये, आप देख सकते हैं। समूह घ, समूह ख राजपत्रित स्थायी और अंशदान पेंशन योजना के अंतर्गत ये आपका पद है और अड़तालीस सौ का आपका इसमें ग्रेड पे है। अब इसमें क्या मांगा गया आपसे, सबसे पहले आपसे मांगा गया है मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय से स्नातक होना चाहिए, यानी कि आपके पास में ग्रेजुएशन होना चाहिए। इसी के साथ में सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से कैटरिंग और होटल मैनेजमेंट का डिप्लोमा होना चाहिए। एक तो आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए और ग्रेजुएशन के साथ साथ में दोस्तों आपके पास में एचएम होटल मैनेजमेंट का डिप्लोमा होना चाहिए या फिर कैटरिंग का डिप्लोमा होना चाहिए और राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से ही आपके पास में यह डिप्लोमा होना चाहिए। ऐसे अभ्यर्थी को अधिमान दिया जाएगा जिससे सरकारी या निजी अधिष्ठान द्वारा चलाई गई किसी कैंटीन में पर्यवेक्षक के रूप में कार्य करने का अनुभव भी हो। तो बिल्कुल स्पेशल सी क्राइटेरिया है। तो एचएम वाले अभ्यर्थी जिनका ग्रेजुएशन भी है उनके लिए भर्ती काम की है। बाकी अगर आपके पास नॉर्मल ग्रेजुएशन है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। अधिमानी अर्हता कोई भी जरूरत नहीं होती है। इक्कीस से लेकर बयालीस वर्ष तक आपकी एज रहने वाली है। ओबीसी एससी एसटी में आरक्षण के अकॉर्डिंग छूट मिलेगी। आरक्षण के बारे में प्रावधान यहाँ पे दिया गया है।
राष्ट्रीयता आपकी इंडियन होनी चाहिए, चरित्र आपका अच्छा होना चाहिए, वैवाहिक परिस्थिति का विवरण आपको देना है। फॉर्म आपको कैसे भरना है, यूकेपीएससी की official website P S C dot U K dot government dot in में जाना है, वहाँ पर जाकर आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अभी अपने आपको सभी क्वालिफिकेशन डिटेल्स, एजुकेशनल डिटेल्स बिल्कुल सही डालनी है। इसके बाद में आपको संशोधन का भी इसमें मौका दिया जाएगा। जब फॉर्म भरने की अंतिम तिथि हो जाएगी उसके बाद सात दिनों तक आप संशोधन कर सकते हैं। कुल फीस आपकी जनरल वालों की एक सौ बहत्तर है, ओबीसी और जनरल के लिए एक सौ बहत्तर रुपये फीस है, ईडब्ल्यूएस के लिए भी एक सौ बहत्तर रुपये फीस है, वहीं एस सी एस टी के लिए साढ़े बयासी रुपये फीस है और दिव्यांगों के लिए बाईस रुपये फीस है। ठीक है, आप देख सकते हैं। बाकी चयन प्रक्रिया के बारे में यहाँ पर लिखा गया है कि किस किस प्रकार से दोस्तों आपकी चयन प्रक्रिया होगी। स्क्रीनिंग परीक्षा के बारे में यहाँ पे बताया गया है, स्क्रीनिंग परीक्षा होगी आपके, फिर साक्षात्कार हेतु भी आपके यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आप इस भर्ती में आपकी स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगी गई है तो आप उसके अकॉर्डिंग अपने फॉर्म की तैयारी कर लीजिए। आप देखिए आपका व्यवस्थाधिकारी परीक्षा 2023 में क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों आपकी एक स्क्रीनिंग परीक्षा होगी। आवेदन पत्रों की अधिक संख्या होने पर साक्षात्कार के लिए अभ्यर्थियों की छटनी हेतु स्क्रीनिंग परीक्षा आयोजित की जा सकती है। स्क्रीनिंग परीक्षा डेढ़ सौ अंकों की होगी। स्क्रीनिंग परीक्षा के अंक साक्षात्कार परीक्षा के अंकों के साथ जोड़े नहीं जाएंगे, यानी कि सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर की है स्क्रीनिंग परीक्षा, वो भी तब कराई जाएगी जब आवेदन पत्र दोस्तों अधिक संख्या में आएंगे। अगर आवेदन पत्र कम संख्या में आएंगे तो सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू के बेसिस पे आप लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन हो जाने वाला है। देखिए साक्षात्कार आपका इसमें सौ अंकों का होने वाला है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग परीक्षा परिणाम निर्माण प्रक्रिया नियमावली 2022 के अकॉर्डिंग अनारक्षित पदों के लिए पैंतालीस प्रतिशत, ओ बी सी ई डब्ल्यू एस के लिए चालीस प्रतिशत, एस सी एस टी के लिए पैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को प्रवीणता सूची में सम्मिलित किया जाएगा। इस प्रवीणता सूची के आधार पर अभ्यर्थियों का चयन प्रश्नगत पदों हेतु किया जाएगा। तो ये दोस्तों आपका सिलेबस रहने वाला है, आप देख सकते हैं क्या क्या है। देखिए यहाँ पर आपका syllabus of direct requirement screening exam, तो अगर स्क्रीनिंग एग्जाम होता है तो उसका सिलेबस क्या है तो आप देख सकते हैं। डेढ़ सौ नंबर का आपका पेपर होगा। पार्ट वन में आपका फूड प्रोडक्शन से संबंधित सिलेबस रहने वाला है। पार्ट टू में आपका फूड एंड बेवरेज सर्विस के बारे में रहने वाला है और पार्ट थ्री में आपका रूम डिवीजन मैनेजमेंट के बारे में रहने वाला है। तो बिल्कुल अलग सी क्वालिफिकेशन है, आप देख सकते हैं। न्यूट्रिशन वगैरह वगैरह आपका पूरा यहाँ पर सिलेबस दिया गया है। फिर यहाँ पर आपको जनरल स्टडीज़ से रिलेटेड बीस मार्क्स का रहने वाला है, जनरल इंटेलिजेंस टेस्ट बीस नंबर का रहने वाला है और उसके बाद में आपका इंटरव्यू होगा, इसके मार्क्स आपके नहीं कैलकुलेट होंगे और शायद ये पेपर होता भी नहीं है क्योंकि इतनी अधिक संख्या में तो आवेदन ही नहीं आते हैं, सिर्फ साक्षात्कार के बेस पे यहाँ पे आप लोगों के फिर सिलेक्शन हो जाएंगे। तो ये बिल्कुल स्पेशल सी पोस्ट है और मेरे को तो बहुत अच्छी पोस्ट लगी यार, लेकिन क्या करें, क्वालिफिकेशन आपके इसके अकॉर्डिंग आपके पास में होनी चाहिए, वरना अड़तालीस सौ का ग्रेड पे इतनी आसानी से आपको कहीं और नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, साथ में एचएम या कैटरिंग आप लोगों ने किया हुआ उसका डिप्लोमा है मान्यता प्राप्त सरकारी इंस्टीट्यूट से, तो आप इस फॉर्म को दोस्तों भर सकते हैं। बाकी आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thanks for watching video, see you next time. धन्यवाद।